अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका फिर से मैं स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल कतर खबर यूट्यूब चैनल पे। तो साथियों, आज के वीडियो में सबसे पहली जो खबर दोस्तों आ रही एफसी एशियन कप को लेकर आ रही। तो भाइयों, जैसा कि आप लोग सभी जानते होंगे, 12 जनवरी 2024 को एफसी एशियन कप स्टार्ट हो चुका है। पहला मैच खेला गया था कतर और लेबनान के बीच में लूसेल स्टेडियम में। कतर के आमिर साहब भी वहां पे पहुंचे थे और भी बड़े-बड़े लोग वहां पे उस मैच के दौरान पहुंचे। बहुत ज़बरदस्त तरीके से ओपनिंग सेरेमनी का वहां पे आयोजन भी किया गया था। तो दोस्तों, पहला मैच जो था कतर और लेबनान के बीच में, तो दोस्तों आपको जानकर ये काफ़ी ज़्यादा खुशी महसूस होगी यदि आप कतर के सपोर्टर होंगे तो। कतर ने लेबनान को तीन जीरो से हराया। जी हाँ साथियों, बिल्कुल सही सुन रहे। कतर के तरफ से फुटबॉल में एफसी एशियन कप में तीन गोल किया गया, वहीं लेबनान की तरफ से एक भी गोल नहीं किया गया। ये 12 जनवरी को पहला मैच था लूसेल स्टेडियम में, ग्रुप ए का दोस्तों ये मैच था। तो दोस्तों कतर की तरफ से पहला जीत हासिल किया गया एफसी एशियन कप में, जिसके बाद कतर में पूरी तरह से खुशी का लहर दौड़ रहा था। साथियों, अगली जो खबर आ रही लूसेल स्टेडियम को लेकर आ रही। भाइयों, जैसा कि मैंने आपको बताया कि पहला मैच लूसेल स्टेडियम में खेला गया, इसके पीछे दोस्तों रीज़न ये है कि कतर का सबसे बड़ा स्टेडियम लूसेल स्टेडियम को ही माना जाता है। तो लगभग वहाँ पे कल के दिन पहले मैच में ही बिरासी हज़ार चार सौ नब्बे लोगों का वहाँ पे अटेंडेंस था, यानी लगभग बिरासी हज़ार चार सौ नब्बे लोग ये मैच देखने के लिए आए थे। तो साथियों, इससे अब अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कतर में फुटबॉल को लेकर कितना ज़्यादा क्रेज़ है। लगभग चौरासी हज़ार के आसपास दोस्तों वहाँ पे बैठने की क्षमता है इस स्टेडियम में, और बिरासी चौरासी हज़ार में दोस्तों बिरासी हज़ार चार सौ नब्बे लोग मैच देखने के लिए पहुँचे थे। तो दोस्तों बहुत ही ज़्यादा क्रेज़ है कतर में फुटबॉल को लेकर। दोस्तों अगली जो खबर आ रही साथियों वो है, वो साथियों वो भी F C S cup match को लेकर है। तो भाइयों, जैसा कि आप लोग को जानते ही होंगे, कल के दिन तेरह तारीख, कल के दिन कल था दोस्तों तेरह तारीख। तो तेरह तारीख को कौन-कौन सी मैचें थी और कौन-कौन सी टीम जीती वो मैं आपको बता देता हूँ। तो साथियों तेरह तारीख को भी, तेरह तारीख को लगभग तीन मैच था। पहला मैच था, पहला मैच के बारे में बात करूँ तो ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के बीच में, जिसमें ऑस्ट्रेलिया ने इंडिया को, इंडिया को दोस्तों बुरी तरह से हराया, दो जीरो से हराया। ये मैच था अहमद बिन अली स्टेडियम में, तेरह तारीख को दो बजकर तीस मिनट में मैच स्टार्ट हुआ था। दूसरा मैच दोस्तों था चाइना और ताजिकिस्तान के बीच में, जो कि अब्दुल्ला बिन खलीफा स्टेडियम में था साढ़े पाँच बजे। वहीं पे तीसरा मैच था दोस्तों उज्बेकिस्तान और सीरिया के बीच में, जो कि जसीम बिन अहमद अल स्टेडियम में था तेर, तेरह तारीख को ही साढ़े आठ बजे रात में। तो ये तीनों मैच दोस्तों खेला गया। पर सबसे बड़ी बात दोस्तों ये है कि ये इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में मैच है, जिसमें इंडिया, इंडिया को ऑस्ट्रेलिया ने हरा दिया, यानी ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया ने इंडिया को बुरी तरह से हराया है। तो साथ ही इंडियन सपोर्टर को काफ़ी ज़्यादा बुरा, बुरा लगा। मैं भी दोस्तों इंडियन हूँ, मुझे भी काफ़ी ज़्यादा बुरा लगा। दोस्तों अगली जो खबर आ रही है वकूद की तरफ से। वकूद की तरफ से खबर दोस्तों ये आ रही है कि यदि आपको किसी तरह का कोई प्रॉब्लम है तो आप यदि <clears throat> कांटेक्ट करना चाहते हैं तो व्हाट्सअप नंबर वगैरह दिया गया है। तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे to place an order for more information, कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हो, जैसे कि four zero two one triple seven, दूसरा नंबर है four zero two one seven four one zero और तीसरा नंबर है four zero two one eight one six one. इस तीनों नंबर पे कॉल करके किसी तरह का जानकारी वगैरह लेना चाहते हो तो ले सकते हो, या फिर आप वकूद इस वकूद के एप्लीकेशन को भी डाउनलोड आप कर सकते हो। गूगल प्ले स्टोर में वकूद के एप्लीकेशन आपको मिल जाएगा। तो साथियों कुछ खबरें थी, कुछ अपडेट्स थी जो कतर से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। मिलता हूँ साथियों नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद एंड टेक केयर।